एक बार की बात है, बिजवासन गांव में आज रात आसमान में बिजली कड़कड़ाने के साथ तेज तूफान और तेज बारिश शुरू हो जाती है। आसपास के पेड़ टूट कर गिरने लगते हैं। गांव के सभी लोग अपने घर के दरवाजे, खिड़कियां बंद कर लेते हैं, क्योंकि आज की रात उन्हें बहुत ही ज्यादा भयंकर और डरावनी लग रही थी। मानो जैसे कुछ अनहोनी होने वाली हो। कुत्ते भी भौंक रहे थे, लेकिन कुत्तों के साथ एक बहुत ही ज्यादा भयंकर आवाज आती है। <laughs> मुझे आंखें चाहिए, मुझे आंखें चाहिए, मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, मुझे आंखें चाहिए। कब्रिस्तान के पास एक बहुत ही ज्यादा पुरानी झोपड़ी थी, जहां पर बहुत समय से एक चुड़ैल सो रही थी और वो जब उठती है तो वो आंखें मांगती है, क्योंकि वो अंधी थी और वो इतनी तेज बारिश में इंसान की आंखें चुराने के लिए जा रही थी। लेकिन आज सब अपने घर में बंद थे। हम्म, यहाँ कोई नहीं है, किसी के चलने की आवाज नहीं आ रही। मुझे आंखें चाहिए, मुझे इस दुनिया को देखना है, हम्म, मुझे आंखें चाहिए। और वो चुड़ैल एक जगह से दूसरी जगह जाती है और वो लोगों के घर के दरवाजे भी खटखटाती है, लेकिन कोई अपने घर से बाहर नहीं निकलता। और इसी तरह सुबह हो जाती है, तूफान और बारिश भी थम जाता है। चुड़ैल एक जगह छुपी हुई थी। कुछ समय बाद उस चुड़ैल को जोर-जोर से आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि वो एक स्कूल में छुपी बैठी थी और सभी बच्चे अपनी अपनी क्लास में पढ़ाई कर रहे थे। <laughs> इतना ज्यादा शोर कहाँ से आ रहा है? लगता है इस जगह पर बहुत ही ज्यादा बच्चे हैं। मैं किसी स्कूल में हूँ, सुबह हो चुकी है। तुझे यहाँ छुपे रहना होगा क्योंकि तेरी आंखें नहीं हैं और तेरे पास शक्तियां भी नहीं। और वो चुड़ैल उस स्टाफ रूम में छुपकर बैठ जाती है। वहीं दूसरी तरफ नाइन्थ क्लास की क्लास टीचर सुमित्रा मैम उन्हें स्टाफ रूम से अपनी फाइल लेनी थी, इसलिए वो स्टाफ रूम में जाती हैं। तभी उन्हें ऐसा लगता है जैसे यहाँ कोई हो और वो थोड़ी डर जाती हैं। हाँ, कौन है यहाँ? हो, अरे चूहा होगा जिसकी वजह से यह फाइल्स गिर गई। और ऐसा सोचकर वो जैसे ही फाइल्स लेकर जा रही होती है तो उनके सामने वो ही खतरनाक चुड़ैल आ जाती है, जिसे देखकर सुमित्रा मैम थर-थर कांपने लगती हैं।
चुड़ैल, और वो भी इतनी ज़्यादा खतरनाक चुड़ैल, चुड़ैल, कोई है यहाँ? क्या कोई मेरी आवाज़ सुन सकता है? यहाँ, यहाँ इस स्कूल में चुड़ैल है। चुड़ैल, चुड़ैल। <laughs> देखते हैं कि तुम मुझसे बच पाती हो या नहीं। <laughs> मैं अंधी चुड़ैल हूँ और मुझे तुम्हारी आंखें चुरानी है ताकि मैं इस दुनिया को देख सकूं। <laughs> मुझे तुम्हारी आंखें चाहिए, मुझे तुम्हारी आंखें चाहिए। <laughs> और वो अंधी चुड़ैल सुमित्रा मैम की आंखें नोच लेती है और उन आंखों को खुद लगा लेती है। ऐसा कर कर वो बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और जैसे ही उसे दिखाई देने लगता है उसके पास कुछ शक्तियां भी आ जाती हैं, जिसकी मदद से वो सुमित्रा मैम को रास्ते से हटाकर उनका शरीर ले लेती है और कुछ समय बाद वो क्लास में आ जाती है। इतने सारे मासूम बच्चों को देखकर उसके मुंह में पानी आता है। वाह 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 वाह, यहाँ पर कितनी ज़्यादा खुशबू आ रही है। काश काश ये सब मेरा भोजन बन जाते तो मज़ा ही आ जाता। लेकिन अभी नहीं, अभी तेरा ये मकसद नहीं, तुझे वो सब हासिल करना है जिसे हासिल करने के लिए तुझसे तेरी आंखों को छीन लिया गया। थोड़ा सब्र और। <laughs> सुमित्रा मैम, जल्दी से हमारा थर्ड चैप्टर कंप्लीट करवा दीजिए ना। आपने कहा था कि आज हमारा थर्ड चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। हाँ हाँ, पढ़ा दूंगी, चुपचाप शांत होकर बैठे रहो, मुझे परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। जब मेरा मन करेगा तब पढ़ा दूंगी, अभी शांत बैठ जाओ। उस आँख चुराने वाली चुड़ैल को कुछ भी पढ़ाना नहीं आता था, इसलिए वो सब बच्चों को चुप कर कर बिठा देती है। सभी बच्चे एक दूसरे का मुंह देख रहे थे क्योंकि उनकी सुमित्रा मैम बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी और वो आपस में बात करने लगते हैं। आज मुझे सुमित्रा मैम थोड़ी बदली बदली नज़र आ रही हैं। तुमने इनका चेहरा देखा, हमें कैसे देख रही थी और हम सब बच्चों को देखकर कैसे मुस्कुरा रही थी। सुमित्रा मैम के अंदर यह बदलाव मुझे तो अच्छे नहीं लग रहे। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बहुत गलत होने वाला है। हाँ, कुछ तो गलत होने वाला है। वो सभी बच्चे आपस में इस तरह से बात कर रहे थे, लेकिन उस चुड़ैल को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था। स्कूल की छुट्टी हो जाने के बाद वो एक शैतान चुड़ैल के पास जाती है जो इन सब की सरदार थी। <laughs> देखो, मैं इतने सालों बाद वापस आ गई हूँ और मुझे सब कुछ साफ-साफ दिखाई दे रहा है। दुनिया बिल्कुल नहीं बदली, बिल्कुल वैसी ही है जैसी मैंने लास्ट टाइम छोड़ी थी। <laughs> चुड़ैलों की सरदार, अगर मैं बीस बच्चों की नई नई आंखें तुम्हें ला कर दे दूं तो तुम मुझे वो शक्तियां दे दोगी ना जिन्हें देने का आपने मुझसे वादा किया था? <laughs> नहीं, तुम इतने सालों से मेरे साथ नहीं हो, इसलिए मैंने तुम्हारी जगह किसी और को यह काम सौंप दिया। वो एक बच्चे की आंखें तो लेकर आ गई है, चार बच्चों की और लेकर आएगी और कुछ ही समय में पचास बच्चों की नई आंखें लाकर मुझे देगी। <laughs> इसलिए वो शक्तियां तो उसे ही मिलेंगी, तुम्हें नहीं। <laughs> तुम मेरे साथ धोखा नहीं कर सकती। तुमने मुझसे वादा किया था अगर मैं तुम्हें बीस बच्चों की नई आंखें लाकर दूंगी तो तुम मुझे भविष्य देखने की शक्ति दोगी। अब तुम अपनी बात से पीछे नहीं हट सकती। तुम मेरी जगह किसी और को आंख चुराने का काम कैसे सौंप सकती हो? हाँ? <laughs> तुम इतने सालों से गायब थी, मैं तुम्हारा इंतज़ार नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने तुम्हारी जगह किसी और को दे दी। और अब मेरा समय बर्बाद मत करो, जाओ यहाँ से। अगर मैं सौ बच्चों की नई आंखें लाकर तुम्हें दूं तब भी तुम उस चुड़ैल को ही भविष्य देखने की शक्ति दोगी या फिर मुझे? मैं तुम्हें दो दिन के अंदर अंदर सौ बच्चों की आंखें लाकर दूंगी। <laughs> मैंने दोनों चुड़ैलों को अच्छी तरह बेवकूफ़ बनाया। ये मेरे लिए आंखें चुराकर लेकर आएंगी और मैं इन्हें भविष्य देखने की शक्ति नहीं दूंगी, बल्कि उन सभी आंखों की मदद से अमावस की रात भविष्य देखने की शक्ति खुद प्राप्त करूंगी। <laughs> ठीक है ठीक है, अगर तुम दो दिन के अंदर सौ बच्चों की नई आंखें चुराकर मुझे दे दोगी तो मैं तुम्हें भविष्य देखने की शक्ति दे दूंगी। अब जाओ यहाँ से। चुड़ैलों की सरदार ने सलोनी चुड़ैल और सुमित्रा चुड़ैल दोनों को बेवकूफ़ बना रखा था, क्योंकि भविष्य देखने की शक्ति वो खुद प्राप्त करना चाहती थी। सुमित्रा चुड़ैल स्कूल में आ जाती है, तभी वो अपनी काली शक्तियों से स्कूल के सभी बच्चों की आंख खराब कर देती है। उन्हें धुंधला धुंधला नजर आ रहा था और उन सभी की आंखें भी लाल हो रही थीं। <laughs> सुमित्रा मैम, हमारी आंखों में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है। देखिए कितनी ज़्यादा लाल हो रही है और सिर्फ मेरी ही नहीं, हमारे पूरे क्लास के बच्चों के साथ यही हो रहा है। पता नहीं सब बच्चों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। <laughs> बहुत दर्द हो रहा है। और वो धीरे धीरे स्कूल के काफ़ी बच्चों की आंखों के साथ ऐसा कर देती है। प्रिंसिपल मैम बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तभी वो दुष्ट आंख चुराने वाली चुड़ैल प्रिंसिपल मैम से कहती है, प्रिंसिपल मैम, एक दो बच्चों के साथ यह प्रॉब्लम नहीं है, ना जाने स्कूल के कितने बच्चों के साथ ये सब हो रहा है। सबकी आंखें लाल हो रही हैं और उन्हें धुंधला धुंधला नजर आ रहा है। प्रिंसिपल मैम, यह सब कुछ इस स्कूल में ही हो रहा है। अगर बच्चों के पेरेंट्स को पता चला तो वो इस स्कूल को बंद करवा देंगे। हाँ सुमित्रा मैम, यही तो सोच सोच कर मैं भी परेशान हूँ। आखिर बच्चों के साथ ये सब हो क्या रहा है? सभी बच्चों का रो रो कर बुरा हाल है, उनकी आंखों से खून के आंसू बह रहे हैं। मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा ये सब क्या हो रहा है। आपको समझ में नहीं आ रहा, लेकिन मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है। वो जो हमेशा आपसे कंपटीशन करती है, इस स्कूल की ऊंचाइयों से जलती है, उसने ही इस स्कूल पर काला जादू करवाया है। तभी तो बच्चों की आंखों के साथ ये हो रहा है। वो धीरे धीरे इस स्कूल के सभी बच्चों को अंधा करना चाहती है। प्रिंसिपल मैम, ये काला जादू है, काला जादू। काला जादू बड़ी ही खतरनाक चीज़ है। मैं एक बाबा को जानती हूँ, सभी बच्चे एक ही फूंक में ठीक हो जाएंगे। प्रिंसिपल मैम की जो कॉम्पिटिटर थी वो उनसे बहुत ही ज़्यादा जलती थी और उन्हें उस आंख चुराने वाली चुड़ैल की बात पर विश्वास हो जाता है। और बेचारे प्रिंसिपल मैम उस आंख चुराने वाली टीचर के साथ उन सभी बच्चों को जाने की परमिशन दे देती है और वो चुड़ैल उन सभी बच्चों को अपने साथ ले जाती है और वहाँ जाकर अपने असली रूप में आ जाती है। <laughs> कौन हो तुम और हमें यहाँ पर क्यों लेकर आई हो? तु, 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 तुम तो एक चुड़ैल हो। नहीं नहीं, तुम हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकती, हमें नहीं मारो, प्लीज प्लीज हमारे साथ ऐसा मत करो। कोई है, बचाओ, हमें बचाओ। <laughs> मुझे इन सभी बच्चों की आंखें जल्द से जल्द निकालनी होंगी, इससे पहले कि ये बच्चे अंधे हो जाएं। मेरा जादू मुझ पर ही उल्टा पड़ जाए। मुझे इन बच्चों की आंखें चुरानी होंगी और उसके बाद मुझे भविष्य देखने की शक्ति मिल जाएगी। <laughs> प्यारे बच्चों, मैं तुम्हारी प्यारी सुमित्रा मैम नहीं हूँ, मैं तो आँख चुराने वाली चुड़ैल हूँ। अब तुम सबकी आंखें चुराई जाएंगी। <laughs> यह सुनकर सभी बच्चे बहुत ही जोर जोर से चिल्लाते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं। वहीं दूसरी तरफ मटियाला गांव के स्कूल की प्रिंसिपल गौरी और सुजाता मैम आंख चुराने वाली चुड़ैल को ढूंढ रही थी, लेकिन उन्हें सलोनी चुड़ैल का पता नहीं चल रहा था। ये मेरी ही गलती है, काश उस दिन मैं उस चुड़ैल से डरी ना होती तो आज ये सब ना होता। पहले अमृता की आंख, अब मेरी दोस्तों की आंख। कहाँ होगी वो आंख चुराने वाली चुड़ैल, कहाँ होगी? अरे शकुंतला, तुम यहाँ? तुम तो बहुत ही ज्यादा परेशान नजर आ रही हो, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? अरे कलावती, तुम यहाँ? तुम्हें देखकर मेरी सारी परेशानी दूर हो गई। हम कितने सालों बाद मिल रहे हैं। यार मैं तुम्हें क्या बताऊं, मेरे स्कूल के ऊपर क्या मुसीबत आ पड़ी है। मेरी कॉम्पिटिटर, उसने मेरे स्कूल के ऊपर काला जादू करवा दिया है। मेरे स्कूल के सभी बच्चों की आंखें खराब होती जा रही हैं, उन्हें कम दिखाई दे रहा है। वो तो भला हो मेरे स्कूल की टीचर का, जो उन्हें एक बाबा के पास लेकर गई है। उसकी फूंक से वो सब बच्चे ठीक हो जाएंगे। शकुंतला मैम, एक मिनट, आपको कैसे पता चला कि आपके कॉम्पिटिटर ने आपके स्कूल के ऊपर काला जादू करवाया है, इसलिए आपके बच्चों की आंखें खराब हो रही हैं? अरे मेरे ही स्कूल की एक टीचर हैं, उन्होंने मुझे बताया और वो उन सभी बच्चों को झाड़ फूंक के लिए लेकर गई हैं। मैम, बहुत बड़ी गड़बड़ है, बहुत बड़ी गड़बड़। शकुंतला मैम के स्कूल में भी आंख चुराने वाली चुड़ैल है और वो ज़रूर शकुंतला मैम को बेवकूफ़ बनाकर उन सभी बच्चों को अपने साथ लेकर गई है ताकि वो आसानी से उन सभी बच्चों की आंख चुरा सके। शकुंतला मैम, क्या आप बता सकती हैं आपके स्कूल की वो टीचर उन सब बच्चों को किस बाबा के पास लेकर गई है? आंख चुराने वाली टीचर? ये तुम क्या कह रही हो? मेरे स्कूल में आंख चुराने वाली टीचर है और वो उन सभी बच्चों की आंख चुराने के लिए लेकर गई है। ओह नो, मुझे नहीं पता था कि मेरी समझदारी उस चुड़ैल को पकड़ने में काम आएगी। जब वो जा रही थी तो मैंने एक डिवाइस उसके बैग में रख दी थी, पता नहीं क्यों। अब हम उस डिवाइस की मदद से ये पता कर सकते हैं कि वो चुड़ैल उन सब बच्चों को कहाँ लेकर गई है। शकुंतला मैम जल्दी से पता करती हैं कि वो चुड़ैल उन सभी बच्चों को कहाँ लेकर गई होगी और कुछ ही समय में पता चल जाता है और सब मिलकर उस जगह पर पहुंच जाते हैं। अभी तक उस चुड़ैल ने उन बच्चों की आंखें नहीं निकाली थी। बच्चे रो रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे। <laughs> प्यारे बच्चों, तुम्हें ज्यादा दर्द नहीं होगा, मैं बहुत प्यार से तुम्हारी आंखें निकालूंगी। <laughs> बस तुम्हें कुछ दिखाई नहीं देगा, तुम अंधे हो जाओगे और मुझे भविष्य देखने की शक्ति मिल जाएगी। <laughs> तू अपने नापाक इरादों में कभी कामयाब नहीं होगी। तुझे भविष्य देखने की शक्ति कभी प्राप्त नहीं होगी। मैं तुझे इन बच्चों की आंखें नहीं चुराने दूंगी। और कलावती मैम उस चुड़ैल के चारों तरफ पवित्र जल छिड़क देती हैं, जिसकी मदद से वो कुछ ही समय में जलकर राख हो जाती है। और कलावती मैम सभी बच्चों की आंख में भी पवित्र जल डालती हैं, जिसकी मदद से उनकी आंखें ठीक हो जाती हैं और वो इस गुफा में छुप जाती हैं। प्रिंसिपल मैम, मुझे पूरा विश्वास है कि वो दूसरी चुड़ैल इस गुफा में ही आएगी। मेरे दोस्तों को लेकर हमें छुपकर रहना होगा और बहुत ही ज़्यादा सावधानी से उनके ऊपर हमला करना होगा। और सब उस गुफा में छुप जाते हैं। जैसा कि गोरी ने कहा था वैसा ही होता है। सलोनी चुड़ैल वहां पर गोरी के दोस्तों को लेकर आ जाती है और उसके साथ वो सरदार भी थी। <laughs> चुड़ैलों की सरदार कहाँ है? जो तुम्हें सौ बच्चों की आंखें देने वाली थी वो तो यहाँ नजर नहीं आ रही। आपको उसके ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए था। आपने उसके ऊपर भरोसा कर कर बहुत बड़ी गलती की। इससे पहले कि और समय बर्बाद हो, मैं इन सभी बच्चों की आंखें निकाल कर तुम्हें देती हूँ और उसके बाद जैसा कि मैंने तुमसे वादा किया है और बच्चों की आंखें ला कर दूंगी। <laughs> और ऐसा कहकर सलोनी चुड़ैल गोरी की दोस्तों की आंखें निकालने ही वाली थी कि तभी वो सब गुफा से बाहर निकलकर आ जाते हैं। हम्म, तो तुम मामूली इंसान हमें रोकोगे? हमें? <laughs> तुम आंख चुराने वाली चुड़ैल को कभी नहीं रोक पाओगे, कभी नहीं। तेरे एक साथी को कुछ समय पहले ही मार गिराया है, अब तुम दोनों की बारी है, मरने के लिए तैयार हो जाओ। और ऐसा कहकर कलावती मैम उन दोनों चुड़ैल के ऊपर पवित्र जल छिड़क देती हैं, जिसकी मदद से वो कुछ ही समय में जलकर राख हो जाती हैं। गौरी अपने दोस्तों से मिलकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। शकुंतला मैम अपने दोस्त को धन्यवाद कहती हैं। कलावती, सिर्फ तुम्हारी वजह से ही इन सब बच्चों को अंधा होने से बचाया गया है, लेकिन मुझे सुमित्रा मैम की मौत का बहुत दुख है। हम सबने मिलकर आंख चुराने वाली चुड़ैलों का सर्वनाश किया है। जिस तरह तुमने अपने स्कूल की एक टीचर को खोया है, इसी तरह हमारे भी स्कूल की एक स्टूडेंट की आंख चली गई है। लेकिन ऊपर वाले का बहुत बहुत धन्यवाद कि ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। सभी एक दूसरे से मिलकर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं और सबसे ज़्यादा खुशी उन्हें इस बात की होती है कि उन्होंने आंख चुराने वाली चुड़ैल को उनके नापाक इरादों में कामयाब नहीं होने दिया।